जैसे जैसे चुनावों के दिन नज़दीक आ रहे हैं, पुलिस का पहरा कड़ा होता जा रहा है। इस वक्त हम सिद्धपुर में मौजूद हैं और आप देख सकते हैं पुलिस ने नाका लगाया हुआ है और 24 घंटे ये नाका जो है वो लगा हुआ है। इसमें आपको दिख रहा होगा कि पुलिस के जवान तैनात कर दिए गए हैं, बैरिकेड लगाए गए हैं और यहाँ से हर आने जाने वाली उस गाड़ी को रोका जाएगा, उस गाड़ी को चेक किया जाएगा और गाड़ी की एंट्री की जाएगी ताकि यहाँ पर किसी प्रकार के लेन देन की कोई वस्तु, हथियार या शराब आदि का प्रयोग ना हो सके। तो आप ये तस्वीरें देख सकते हैं और यहाँ से कुछ दूरी पर जो है भाजपा प्रत्याशी सुधीर शर्मा का घर है। उससे पहले पुल से पीछे ये नाका लगाया गया है और इस नाके को जो है वो सरकार के आदेशों के द्वारा जो है वो ये नाका लगाया गया है। तो यहाँ पर जो पुलिस बल तैनात हैं उनसे ही हम जानते हैं कि आखिर कितनी गाड़ियाँ यहाँ से गुजरती हैं दिन में और रात में कब तक ये पहरा रहता है। सर, क्या नाम क्या है आपका?
मनीष शर्मा जी।
मदन जी, कब से ये नाका लगाया गया यहाँ पर?
ये तो पिछले का से लास्ट लास्ट है पीछे पिछले का से।
कितनी गाड़ियाँ निकली हैं यहाँ से? और
अब तो ये
ये देखिए, आप देख सकते हैं एंट्री जो है वो यहाँ गाड़ियों की की जा रही है।
ये मॉर्निंग
नाम, पता, मोबाइल के साथ ये सारा दर्ज किया जा रहा है। और नाके की महत्वपूर्ण बात ये है कि जो शराब या पैसे का लेन देन चुनावों के वक्त होता है उसको रोकने के लिए ये सब किया गया है। तो भाई साहब से दोबारा हम बात करने का प्रयास करेंगे। सर, जो ये नाका लगाया गया है, किस लिए नाका लगाया गया है?
ये तो ऑर्डर है लॉ एंड ऑर्डर ड्यूटी है पुलिस की मेन ड्यूटी होती है ना उसको मेंटेन करने के लिए है। Order to HP government है एसपी साहब के ऑर्डर है हमारे।
तो इसमें क्या क्या रहता है? इसमें ये जो आपने नाका लगाया है इसमें क्या क्या रहता है?
इसमें तो हम तो गाड़ी की सर्चिंग करते हैं कौन आ रहा कौन जा रहा इन आउट।
या उस कोई अवैध रूप से कोई चीज़ है?
हाँ हाँ वो भी है हर एक चीज़ सस्पेक्टेड कोई पर्सन हो या हर एक चीज़ आइडेंटिफाई करना पड़ती है।
तो बिल्कुल ये नाका जो लगाया गया है, ये इस नाके में जो है वो गाड़ी को रोका जाएगा, चेक किया जाएगा, क्योंकि कुछ दूरी पर जो है वो प्रत्याशी का घर भी है, तो ऐसे में कोई इस तरह की का कोई लेन देन ना हो। और सरकार के आदेशों के द्वारा जो है ये नाका लगाया गया है और अब देखना होगा कि ये नाका कितना सफल रहता है, क्या वाकई में लेन देन करने वालों पर पुलिस नकेल कस पाए कस पाएगी या फिर कोई और रास्ता अपनाया जाएगा। धर्मशाला से कैमरामैन अनु शर्मा के साथ मनोज धीमान, Khabrain Abhi Tak.